So hi everyone, welcome back my YouTube channel. So friends, finally आज भी हो गया 31 जनवरी और आज भी फर्स्ट एंड सेकंड शिफ्ट का एग्जामिनेशन हो चुका है जेईई मेंस का। तो फ्रेंड्स फाइनली अब बच गया दो शिफ्ट का और, जो कि 1 फरवरी का। उसके बाद फाइनली आप लोग का आंसर की आएगा, आंसर की के बाद आपको फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। तो जैसे कि मैं आप लोगों को मैं बता दूं कि आपको आंसर की 2 या 3 तारीख को रात तक आ जाएगा। तो जैसे ही ऑफिशियली आता है मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा, बस आप लोग मेरे चैनल पर बने रहिएगा। और फ्रेंड्स आपको फाइनली जो रिजल्ट का जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में बोला गया है कि आपको 12 फरवरी को रिजल्ट डिक्लेयर करेगा, लेकिन उससे पहले भी आपको कर सकता है। बस मेरे चैनल पर बने रहिए, जैसे ही कुछ भी अपडेट आता है तो मैं आपको सबसे पहले बताता रहूंगा। ओके, तो आज का मैं बात कर लेता हूं कि आज का पेपर कैसा रहा। तो फ्रेंड्स काफी स्टूडेंट का यही रिस्पॉन्स रहा कि भैया जितना भी अभी तक एग्जामिनेशन हुआ है जो भी शिफ्ट का, आज का बेटर रहा है, जो कि फिजिक्स और केमिस्ट्री इजी रहा है और मैथ का जो कि मॉडरेट रहा है। तो उसके बेसिस पर आज के वीडियो में बताने वाला हूं कि आपका कितना मार्क्स स्कोर कर पा रहे हो तो आपको कितना Percentile बनने वाला है। क्योंकि फ्रेंड्स आज का इजी पेपर गया है तो इसका मतलब हो गया कि आपको थोड़ा मार्क्स उठने वाला है। ओके, तो यहाँ पर मैं देख सकते हो, मैं बता देता हूं कि फ्रेंड्स अगर आप देख सकते हो 31 का है फर्स्ट एंड सेकंड शिफ्ट का यहाँ पर मार्क्स वर्सेस Percentile. ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर आपको 240 से लेकर 260 के बीच अगर मार्क्स स्कोर कर पा रहे हो तो आपको Percentile जो है 99.9 Percentile बनने वाला है। उसी तरह से आप देख सकते हो 210 से लेकर 220 के बीच लगा रहे हो तो आपको 99.7 Percentile बनेगा। उसी तरह से आप 200 से 210 के बीच देख सकते हो 99.5 Percentile। 80 से लेकर 85 अगर स्कोर कर पा रहे हो तो 99 Percentile आपको बनने वाला है। उसी तरह से 165 से लेकर 170 तक आ रहे हो तो आपको 98.5 Percentile बनने वाला है। अगर फ्रेंड्स आप जेईई मेंस में स्कोर कर पा रहे हो 155 से लेकर 160 तो आपको एक्सपेक्टेड मैं बता रहा हूं प्लस माइनस 5-10 लेकर चलना, ओके मार्क्स में, तो 98 Percentile आपको बनना है। उसी तरह से 140 से लेकर 145 के बीच आ रहे हो तो 97.5 Percentile बनेगा। 125 से लेकर 135 तो आपको 97 Percentile बनने वाला है। अगर फ्रेंड्स 120 से लेकर 125 तो 96.0 Percentile बनेगा। 110 से लेकर 115 के बीच में आपको आ रहा है तो 95 Percentile बनने वाला है। उसी तरह से 105 से लेकर 10 के बीच देख सकते हो 94.0 Percentile बनेगा, यानी 94। उसी तरह से 100 से 105 के बीच में आ रहा है तो आपको 93.0 Percentile बनेगा। अगर फ्रेंड्स 95 से लेकर 100 के बीच आप स्कोर कर पा रहे हो तो आपको 92 Percentile बनने वाला है। उसी तरह से आप देख सकते हो अलग मैंने बनाया हूं कि अगर फ्रेंड्स आपको 90 से 95 स्कोर कर पा रहे हो तो आपको 91 Percentile बनने वाला है आज के पेपर के अकॉर्डिंग।
85 से लेकर 90 के बीच तो 90 Percentile, 85 से 80 से 85 तो 89 देख सकते हो, 75 से 80 88 Percentile. उसी तरह से 65 से 75 के बीच स्कोर कर पा रहे हो तो 85, 60 से 65 तो 75, 50 से 60 तो आपको 60 Percentile आपको बनने वाला है। तो ये आपका हो गया मार्क्स वर्सेस Percentile आज के पेपर के अकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपको रहने वाला है और कोई भी अपडेट आता है किसी भी तरह का तो मैं आपको सबसे पहले बताता रहूंगा। बस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन रहिए, सबसे पहले आपको अपडेट मिलता रहेगा। Okay, thank you so much friends.